जहाँ पर हमें ये दिखाया जाता है कि टी वाइस की वजह से एक लड़की इंफैक्टिटेट हो गई है। और वो लड़की वहाँ पर एक पर्सन को काट लेती है। जिससे वाइरस वहाँ पर इतनी तेजी से फैल जाता है कि वो सब के सब भी जुपिस बन जाते है। और काफी बैटर हो गई है अम्रेला कार्पूरेशन मेडिसन और ड्रग्स की वो कंपनी थी जिसने ये टी वाइरस बनाया लेकिन तब ही कोई उन गन मैंस को मार डालता है और जब एलबर्ट को ये बात पता चलते है कि मेरे साथियों यानि गन्स में इनको मारा जा रहा है तब वो अपने एरिया को सील करवा देता है अम्रेला कार्पूरेशन की टोक्यो वाली बरांच में दिखाए जाती है जो कि काफी बड़ी थी और उसमें जो लैब थी वो भी काफी बड़ी थी और जब एलबर्ट को अपनी जान का खत्रा होता है तो स्क स्अकर prue reality को तोड देती हैं और सब सबसे की क्यूर्टी गार्स को जांसे माड डालती है और अर वो लोग iBzerd को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ते हैं लेकिन iBzerd को काफी स्मार्ट था उसने पहले ही प्लैनिंग या रही हैं, तब वो एक हेलीकाप्टर में बैट कर वहां से चला जाता है। लेकिन जाते जाते उस बोंब को एक्टिवेट कर देता है। जिसकी व behand़ जिसकी वज़ए से वहां पर काफी बड़ा ब्लास्ट होता है। और एलिस की सारे डूप्लिकेट्स उस ब्लास्ट में मारी जाती है। लेकिन असले जो एलिस होती है वो स्मार्ट प्लैनिंग करते हुए जहाज में भी पहुँच चुकी थी। चे महीने गुजर जाते हैं और एलिस एक लोकेशन पर आर्केडिया नामी जगा के लिए निकल जाती है। और जिब एलिस वहाँ पर पहुँचती है तो वो देखती है कि यहाँ पर तो बहुत ज्यादा प्लेंज हैं लेकिन इंसान का कोई नामों निशान नहीं है। यानि जितने भी लोग यहाँ पर मुझूद थे अब वो यहाँ पर नहीं बसते। इस बात को लेकर एलिस काफी परेशान होती है। उसे याद आता है कि यह तो वो ही हेलिकॉप्टर है जिसमें उसने अपनी साथियों और बच्चों को भीचा था। तब वो उस हेलिकॉप्टर को चेक करने लगती है लेकिन उसे वहाँ पर कुछ नहीं मिलता। लेकिन किसी दूसरे प्लेन में उसे किसी की प्रेजन्स फेल होती है और वो अपनी गंज निकाल लेती है और उस प्लेन की तरफ आगे बढ़ती है लेकिन उस प्लेन में से बैड यानि चमकादर निकलते हैं लेकिन एलिस को अभी पर डाउट हो रहा था कि ज़रूर वहाँ पर कोई नब होई है और उसे वहाँ पर एक लड़की मिलती ह जो अजीबों गरी भरकतें करते हुए एलिस पर अटेक कर देती है और जब एलिस उसे शूट करनी लगती है तब वो देखती है कि ये लड़की कोई और नहीं बलकि उसकी साथ ही एक फीमिल सोलजर है और उसके उपर अंबेला कॉर्पोरेशन की एक स्पाइडर डिवाइस लगे हुई थी एलिस उसकी बॉड़ी से वो डिवाइस रिमूव करती है और पूछती है कि आखिर तुम्हारे साथ यहां पर ऐसा क्या हुआ है जो तुम्हारी हालत ऐसी हो गई है और मैंने तुम्हारे साथ और लोगों को भी बेज़ था वो कहां पर है लेकिन उस फीमिल सोलजर की मेमरी लॉस हो चुकी थी जिसकी वज़े से उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता कि आखिर एलिस क्या कह रही है एलिस ये सोचती पर मजबूर हो जाती है कि इसके साथ जरूर कोई ना कोई अक्सिडेंट हुआ है तब ही इसका ऐसा हाल है और हमें यहां से निकलना चाहिए इससे पहले कि कहीं मेरे साथ भी ऐसा न हो जाए और वो दोनों हेलिकॉप्टर में बैट कर वहां से चली जाती है और जब वो लोग जा रहे होते हैं तब उन्हें जील की एक चट पर कुछ सर्वाइवर्स नजर आते हैं जो उन से हेल्प मांग रहे थी और एलिस उनकी चट पर अपना प्लेन उतारती है एलिस प्लेन से उतरती है और उन सर्वाइवर्स से मिलती है वो अपना इंट्रोड़क्शन देती है और फीमिल सोलजर की बारे में बताती है कि मेरे साथ वो भी है वो कहती है कि मैं एक लूकेशन आर्केडिया की तरफ जा रही हूँ आप लोगों को देखा कि हैल्प की जरूरत है तो मैं यहां आ गई तब वहां पर खड़ा हुआ एक पुलिस आफिसर एलिस को बताता है कि आर्केडिया कोई जगा नहीं है बलके वो एक शिप है जो अल्मोस्ट यहां से एक गिलोमेटर की दूरी पर है तब एलिस कहती है कि हमारे लिए वहां पहुँचना काफी डिफिकल्ट है क्यूंकि नीचे काफी ज़्यादा जॉम्बिस है और उनकी बीच से निकलना तो इंपॉसिवल है वो लोग एलिस को एक प्रीजनर से मिलवाते हैं एलिस उस प्रीजनर से मिलती है और पूछती है कि इन लोगों ने तुम्हें प्रीजनर बना कर क्यों रखा हुआ है जिस पर वो प्रीजनर जवाब देता है कि मैं इसी जेल का सोलजर था और मैंने कैदियों को अजाद करवाने की कोशिश की तक वो भी जॉंबिस के खिलाफ लड़ सके लेकिन उनमें से कुछ कैदी ऐसे थे जिनने ये बात अच्छी नहीं लगी और उन्होंने मुझे यहाँ पर कैद कर दिया लेकिन मैं यहाँ से निकलने का रास्ता भी जानता हूँ और अगर तुम मुझे यहाँ से अजाद कर दोगी तो मैं तुम लोगों को सेफली उस शिप तक पहुंच जा सकता हूँ इतने ही देर में वहाँ पर एक सर्वाइवर आ जाता है और वो कहता है कि इसकी बातों को इग्नोर करो एलिन जो वाश रूम में जाती है तो उस वाश रूम की सिलिंग तोड़कर एक जॉम्बी वहाँ पर आ जाता है जोके काफ़ी खतरनाक नजर आ रहा था और वो जॉम्बी उन लोगों पर अटैक कर देता है लेकिन तब भी एलिस अपनी गन निकाल कर उसके सर पर शूट कर देती है जिसकी वज़े से वो जॉम्बी मर जाता है और उसके अंदर से बहुत सारे कॉइंस निकलते हैं ये देखकर वो सर्वाइबर एलिस को कहता है कि तुम तो काफ़ी स्मार्ट हों तब एलिस उसे अपनी वैपन्स दिखाते हुए कहती है कि इन जॉम्बी को मारना मेरे लिए कोई नई बात नहीं है मैं इनको मारती आ रही हूँ और ये मेरी आदत बन चुकी है मैंने इतने जॉम्बी मारे हैं कि मैं अब ट्रेन हो चुकी हूँ तब ही हम वहाँ पर एक बड़े और काफी खतरना किसन की मॉंस्टर को देखते है वो मॉंस्टर जेल की दर्वाजों को तोड़ने की कोशिश करता है ताकि वो जॉम्बी सर्वाइबर्स को मार डाले जगा है और हम लोग उसमें बैट कर शिप तक जा सकते हैं जब वो लोग टैंक को निकालने जाते हैं तब वो देखते हैं कि टैंक की अंदर तो इंजन फिट ही नहीं है बलकि वो इंजन टैंक के उपर ही पड़ा हुआ था ये देखकर एक सर्वाइबर को इतना खुसा आता है कि वो उस प्रिजनर को शूट करके मार डालता है और बात में वो एलिस के प्लेल में बैट कर वहां से निकल भी जाता है मॉंस्टर जो कि जील का दर्वाजा तोड चुका था और सारे जॉंबिस अंदर आने लगे थे वो सब लोग अपने जान बचाने के लिए उन जॉंबिस का मकाबला करते हैं और उन पर फारिंग करने लगते हैं लेकिन उन गोलियों से जॉंबिस को कुछ में नहीं होती तब एक सर्वाइवर कहता है कि हमें यहां से जान बचाने के लिए एक अंडरग्राउंड केव का सहारा लेना चाहिए जो कि इसी पुलिस टेशन में है और वो सब लोग डिसाइड करते हैं कि वो उसी अंडरग्राउंड केव की जरी आरकेडिया तक पहुंचेंगे सब सर्वाइवर्स तो उस केव के जरी निकलने में काम्याब हो जाते हैं लेकिन एलिस वहां फस जाती है और इतनी देर में वो मॉंस्टर भी वहां पर आ जाता है जो कि इलिस पर अटेक कर देता है इलिस उस मॉंस्टर से बचने की काफी कोशिश करती है लेकिन उस मॉंस्टर के पास एक काफी बड़ा हधियार था और यहां पर इलिस हारती हुई ही नजर आ रही थी तब एलिस की हेल्प करने उसी की साती फीमिल सोलजर वहां पर आ जाती है और वो मॉंस्टर उन लोगों की तरफ अटेक करने के लिए भागता है लेकिन बिल्कुल ठीक वक्त पर एलिस उसके सर पर शूट करने में काम्याब हो जाती है जिससे वो मॉंस्टर मर जाता है और उसके सर में से बहुत सारे कॉइंज निकलते हैं और वो दोनों भी उस केव में चली जाती हैं वो लोग केव से गुजरते हुई एक रास्ते पर पहुँचते हैं लेकिन एक सर्वाइवर को जॉंबिस पकड़ लेते हैं और उसे वहां से ले जाते हैं एलिस अपने बाकी साथियों को लेकर एक बोट में बैठते हैं और वो लोग आर्केडिया की तरफ बढ़ते हैं और जब वो लोग आर्केडिया पर पहुंचते हैं तो उन्हें पता चलता है कि आर्केडिया की तरफ से बेजी गई रीडियो ट्रांसमेशन जिसमें ये कहा गया था कि सर्वाइवर्स यहां पर आज हैं यहां पर खाना पाने मुझूद है वो तीन दिन पहले की ट्रांसमेश ती और जिनों ने बेज़ा था वो लोग भी यहां पर नहीं थी और इन्फॉर्मेशन लेने के लिए वो उस शिप की रिकॉर्ड्स चेक करती है तब एलिस को पता चलता है कि तकरीबन 2000 से ज्यादा लोग जो अभी भी इस शिप पर जिन्दा हैं मगर एलिस को यह पता नही और अम्रीला कॉर्पॉरेशन की बनाई गयी है और अम्रीला कॉर्पॉरेशन ने यह फेक न्यूस फैलाई थी कि सर्वाइवर्स यहां पर आ जाएं और अम्रीला कॉर्पॉरेशन ने ऐसा इसलिए किया था ता कि जो लोग यहां पर आएं वो उन पर अपने एक्सपेरिमे लगाई गई थी एलिस उस डिवाइस को रिमूव करती है और उन लोगों की जान बचाते है और इतने ही देर में वहाँ पर अलबर्ट आ जाता है और यह सारा किया धरा किसी और का नहीं अलबर्ट का था यानि इस सब प्लैनिंग के पीछे अलबर्ट का हाथ था अब यहां प पर आलीस और इलबर्ट की बेच काफी बड़ी फाइट होती है वो दोनों एक दूसरे से लड़ते हैं और एक दूसरे पर काफी भारी पर जाते है लेकिन अलुस एलबर्ट का सर फोड़ने में कामयाब हुझाती है जिससे ऐलबट की मौत हो जाती है इतने ही दिर में से भागने की कोशिश करता है यहां पर भी उसने सेल्फ डिस्ट्रोग बॉंब लगाया हुआ था जिसे वो ब्लास्ट करने वाला था लेकिन इस बार यह बात एलिस को बता चल जाती है लेकिन एलिस और वो लोग काफी खुश होते हैं वो लोग इतने खुश हो जाते हैं और यह समझते हैं कि एलिस ने उनको एक नई जिंदगी दे दी है एलिस फिर से रेडियो ट्रांसमेशन एक्टिवेट करती है और वो मैसिज भीचती है कि जितने भी लोग सर्वाइवर्स हैं वो लेती हैं और यह मूवी यहीं पर ही एंड हो जाती है